संजेर राउत ने डिप्टी सीम दिवेंदर फड़नवीस और शिंदे सरकार पर लगाये गंभीर आरोप जाने क्या कहा? शिवसेना यूबिटी सांसत संजेर राउत ने मुख्य मंत्री और उपमुख्य मंत्री पर जम कर हमला बोला है उन्होंने एक्स पर पोस्ट कर डिप्टी सीम दिवेंदर फड़नवीस और महराष्ट सरकार पर आरोप लगाते हुए लिखा कि 28 फरवरी को ग्रिह मंत्री को पत्र लिख कर महराष्ट में चल रहे ओनलाइन लॉटरी जुवा खेल की जानकारी दी इस ओनलाइन लॉटरी जुवे के अड़े में कई छोटे बच्चे बरबाद हो गए है और कई परिवार इस जुवे में बरबाद हो गए है संजर आउट ने आगे लिखा इस जुवे को सरकार का समर्थन प्राप्त है क्योंकि पुलिस और मंत्राले को भारी किष्टे मिल रही है कारेवाही की मांग की गई है पर अन्वीस कैसे लेंगे एक्षन इस जुवा कंपनी फ्यूचर गेमिंग मार्टिन लॉट्री एजिंसी लिमिटेड ने बीजेपी को 450 करोड का चंदा दिया है तो क्या ये है भारतिय जुआ पार्टी संजर राउत ने कॉंग्रेस और बीजेपी को लेकर दी थी ये प्रतिक्रिया वहीर अविवार को शिवसेना यूबिटी सांसत संजर राउत का कॉंग्रेस को लेकर बड़ा बयान आया था दरसल मीडिया ने उनसे सवाल किया था कि कॉंग्रेस नहीं होती तो क्या होता इस पर उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस नहीं होती तो देश को आजादी नहीं मिलती कॉंग्रेस नहीं होती तो देश को नित्रत्व नहीं मिलता ऐसी कई बाते हैं जो बीजेपी वालों के समझ से उपर है लेकिन बीजेपी को ये बाते समझ नहीं आएंगी क्योंकि वो देश का विचार नहीं करते वे बीजेपी वैपारियों और उद्योगपतियों का विचार करते हैं जिसका राजा वैपारी होता है, उनकी प्रजा भिखारी होती है। संजे राउत ने कहा देश को भिखारी करने का काम बीजेपी कर रही है। इसके साथ उन्होंने कहा कि अगर बीजेपी नहीं होती, तो कई बाते होती। इस देश में दंगे नहीं होते, इस देश का रुपया मस्बूत होता, देश की प्रतिष्ठा और बढ़ती, देश पर जो कर्ज है वो कम होता, देश चे जो लोग भाग गये वो नहीं भागते, जो घोटाले हुए हैं वो नहीं होते, बीजेपी नहीं होती तो बहुत सी बात तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कलाव वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं प्लीज विजिट था मांटेन केफे एंड बेकरी फॉर फास्ट खूड नियर्बाइ सुहागी बाइपार